हाउ हैपन्स में खुशामदीद दोस्तो आज में एक ऐसी एक्सिडेंटल इन्वेंशन के बारे में जानेंगे जिसने हमारे किचन का पूरा महोल ही बदल दिया इस एजाद को माइक्रोवेव ओवन का नाम दिया गया इसके लिए साइन्टिस्ट को कोई अलग से रिसर्च नहीं करना पड़ी बलके ये एजाद एक रिसर्च के दुरान बाईचांस हुई असल में माइक्रोवेव ओवन रिडार टेकनोलजी का बाईप्रोडक्ट है मसलन जैसे मिठाई दूद का बाईप्रोडक्ट है तो बात शुरू होती है 1946 से जब सेकंड वर्ड वार्ड खतम हो रही थी हुआ कुछ यूंके एक साइन्टिस्ट जिसका नाम डॉक्टर परसी स्पेंसर था एक रिडार कंपनी की रिसर्च लैब में मेगाट्रोन वैक्यूम ट्यूब पर रिसर्च कर रहे थे इस ट्यूब का इस्तमाल रडार सिगनल को प्रोड्यूस करने के लिए होता था जब वो इस ट्यूब की टेस्टिंग कर रहे थे तो उन्होंने महसूस किया कि इनकी जेब में रखी वी चोकलेट पिगलने लगी है इस वकत लैब में और भी लोग मजूद थे लेकिन उन्होंने इस सारे मामले को इग्नोर कर दिया और अपनी ममूल की टेस्टिंग में लगे रहे जबके डॉक्टर पर्सिज ने इस पर बकाईदा रिसर्च करना शुरू कर दी अगले दिन वो लैब में अपने साथ कुछ पॉप कॉर्न लेकर आए जिने उन्होंने मेगाट्रोन ट्यूब के साथ रख दिया और मेगाट्रोन ट्यूब को स्टार्ट कर दिया और खुद एक सेफ डिस्टन्स पर खड़े हो गए उन्होंने देखा कि कुछ ही वक्त के बाद ये पॉप कॉर्न हीट से फूटने लगे है और सारी लेब में फैल गए है इस सारी रिसर्च के बाद वो इस नतीजे पर पहुँचे कि मेगाट्रोन ट्यूब से कुछ तो ऐसा खारिज होता है जिसका असरिंग फूड आइटम्स पर होता है दोस्तो डॉक्टर पर्सिज ने ये सारा मामला अपने कुलीक के साथ शेयर किया और अगले ही दिन उन्होंने सेम इसी त्रीके से अपने सब कुलीक के सामने अंडाव बालने का एक काम्याब तुजरबा भी किया दोस्तो डॉक्टर पर्सिज ने इस पर मज़ीद रिसर्च की और रिसर्च के दुरान में पता चला कि माइक्रो वेव के वेव का एफेक्ट फूड के मालीक्यूल्स पर होता है इस वज़ा से फूड के मालीक्यूल्स गरम हो जाते हैं और हीट प्रोड्यूस करते हैं डॉक्टर पर्सिज ने इस सारी रिसर्च के बाद एक ऐसी मशीन बनाने का फैसला किया जो हुमें फूड गरम करने और फूड पकाने में मदद दे और इस प्रोग्राम को उन्होंने स्पीडी वीनी के नाम से शुरू किया बाद में इस नाम को बदल कर माइक्रोवेव ओवन कर दिया गया दोस्तो 1946 के आखर तक इस प्रोजेक्ट पर बहुत सा काम हुआ जिसके बाद डॉक्टर पर्सिज इस नतीजे पर पहुंचे कि अगर इस माइक्रोवेव ओवन को एक छोटे बोक्स में पैकर कर रखा जाए तो इसकी एफिशन्सी काफी बढ़ जाती है यानि ये फूड को ज्यादा जल्दी गरम कर सकता है इसी मफरूजे को मदे नजर रखते हुए 1946 के आखर तक दुनिया का सबसे पहला ओवन बना लिया गया इस ओवन की हाइट 6 फीट जबके वजन 750 पौंट था इस ओवन को एक रेस्टोनेट में रखा गया जहां पर इसका इस्तमाल खाना बनाने और खाना गरम करने के लिए होता था दोस्तो माइकरोवव ओवन के इस काम्याभी के बाद इसे पेटन करवाया गया 1947 में माइकरोवव ओवन का पहला कमरिशल वर्जिन बनाया गया जिसको रेड रेंज का नाम दिया गया दोस्तों 1947 में रेड रेंज की किमत 5000 डॉलर थी जो आज के तक्रीबन 61,000 बनते हैं वकत के साथ-साथ जैसे जैसे टेकनोलजी आगे बढ़ी माइक्रोवेव ओवन साइज में छोटा और सस्ता होता गया दोस्तो ये थी माइक्रोवेव ओवन की इन्मेंशन की कहानी आप से गुजारिश है के इस तरह की मजीद इन्फरमेटिव वीडियोस हासल करने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले